हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में आप लोग देखने वाले हैं CITS entrance exam 2021 के हुए थे और CITS 2021 में एडमिशन जो भी कैंडिडेट लेना चाह रहे हैं और उनका मिनिमम नंबर भी है तो वो यहाँ पे एडमिशन ले पाएंगे, क्योंकि एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है निमी ऑनलाइन एडमिशन डॉट इनके तरफ से, जो कि इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आप देख सकते हैं स्पॉट एडमिशन के बारे में ना। इसमें जो कट ऑफ मार्क है उसको रिड्यूस कर गया, रिड्यूस कर दिया गया है, यानी कि कम कर दिया गया है, यानी कि जिनके बहुत कम मार्क होंगे उनको भी एडमिशन मिल पाएगा। तो इस वीडियो में पूरी डिटेल समझेंगे स्पॉट एडमिशन हो, होता क्या है और कब से होगा, कौन कौन से कैंडिडेट पार्टिसिपेट कर पाएंगे जिनके बहुत कम नंबर थे, जो कट ऑफ में नहीं एलिजिबल थे, नहीं एडमिशन करा पाए थे, काउंसलिंग नहीं करा पाए थे, तो वो भी एलिजिबल हो जाएंगे। तो चलिए इस पर क्या करना है, मैं इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर ले रहा हूँ। डाउनलोड करने के बाद ओपन कर ले रहा हूँ इसको। देखिए इस नोटिफिकेशन को मैंने डाउनलोड कर लिया। अब इसमें लिखा क्या है मैं वो समझा देना चाहता हूँ और कब से आप लोग एलिजिबल हो जाएंगे, जिनका कम नंबर होगा, कितना कम नंबर होगा तो आप एलिजिबल होंगे। तो सबसे पहले देखिए सब्जेक्ट जो है reducing cut off mark AICET 2021 merit for spot admission under CITS 2021 से 22, यानी कि जो भी कैंडिडेट 21 से 22 सेशन में NSTI या ITOT में रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, यानी कि एडमिशन लेना चाह रहे हैं, तो स्पॉट राउंड की एडमिशन चलेगा। स्पॉट राउंड की एडमिशन कब से चलेगा, तो schedule for the spot admission based on AICTE merit list subject to available of seat NSTI and ITOT, यानी कि जो भी सीट बच जाती हैं NSTI में या ITOT में, तो वो 6 दिसंबर से लेकर 8 दिसंबर, यानी कि 6 दिसंबर, 7 दिसंबर, 8 दिसंबर में क्या होगा, स्पॉट एडमिशन चलेगा ना। और जो भी सीट जिसमें खाली रहेगा वो आप लोगों को online vacant seat official website NIMI online admission dot in पर दिखाई देगा। अब देखिए इसमें रिड्यूस करके कितना कर दिया गया है, तो in order to fill the remaining vacant seat, यानी कि सीट काफ़ी मात्रा में बढ़ जाएगी ये देखते हो, क्योंकि देखिए जो भी कैंडिडेट अपीयरिंग वाले थे उनको कैंसिल कर दिया गया था। तो अब फॉर स्पॉट एडमिशन में ये लोग सोच रहे हैं कि कोई भी आ, कोई भी सीट खाली ना जाए, इसकी वजह से ये AICET cut off mark को रिड्यूस कर दिया है, कम कर दिया है। कम कितना किया है, देखिए lower cut off out of hundred marks में से यदि आप जनरल में से हैं, जनरल से बिलोंग करते हैं और आपने 20 नंबर लाया है, सिर्फ 20 नंबर, 100 में से सिर्फ 20 नंबर ला दिए हैं, तो आपको स्पॉट एडमिशन का मौका मिलेगा। यदि आप ओबीसी या जनरल ईडब्ल्यूएस से हैं तो आपका मिनिमम 15 नंबर, 100 में से 15 नंबर है तो आप एलिजिबल होंगे, स्पॉट एडमिशन में आपको एडमिशन मिल जाएगा। S T S C P H हैं, देखिए 100 में से सिर्फ 10 नंबर हैं लाए हैं तो आपको यहाँ पे स्पॉट एडमिशन का मौका मिलेगा। यानी कि ये बहुत ज़्यादा घटा दिया है, बहुत ज़्यादा घटा दिया है। जो जनरल का 33 था वो 20 कर दिया है, ओबीसी का जो 30 था वो 15 कर दिया है और एस टी एस सी का 27 25 था तो वो 10 कर दिया है, काफ़ी कम कर दिया। अब इसमें करना क्या होगा आपको, तो 6 दिसंबर से 7 दिसंबर और 8 दिसंबर को आपको ऑनलाइन काउंसलिंग करना पड़ेगा।
इसमें देखिए जो भी कैंडिडेट 20 नंबर, 15 नंबर, 10 नंबर थे वो काउंसलिंग फीस पेमेंट नहीं किए होंगे, तो उनको क्या करना होगा, कॉलेज में एडमिशन लेना है, स्पॉट एडमिशन में भाग लेना है, तो उनको करना होगा all eligible candidate list who not taken admission so far will be available all NSTI ITOT login. ठीक है, यानी कि सभी आईटीओटी और एनएसटीआई में आपके जितने भी सीट खाली होंगे उसके लिए आप एलिजिबल हो जाएंगे स्पॉट एडमिशन के लिए। जिनका कम नंबर है वो भी, और जिनका अधिक नंबर है वो भी, जिनको अभी तक कॉलेज नहीं मिला है वो भी एलिजिबल हो जाएगा स्पॉट एडमिशन के लिए। और इसमें लिखा है candidate who have not paid their counselling fees earlier should pay their counselling fees. तो जो कैंडिडेट काउंसलिंग फीस अभी तक जमा नहीं किए होंगे एक हज़ार रुपये, उनको जमा करना पड़ेगा। कितने तारीख को, तो छः दिसंबर दो हज़ार छः दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को ही काउंसलिंग फीस जमा करना है स्पॉट एडमिशन के लिए। जो already first second third round participate कर दिए हैं, काउंसलिंग फीस पेमेंट कर दिए होंगे, तो उनको नहीं देना है ना, वो बस पार्टिसिपेट करेंगे। काउंसलिंग फीस बस एक बार जमा करना है, बार बार नहीं। अब देखिए candidate can select the N S T I I T O T of his her choice as per vacancy available. जैसे ही जो भी कॉलेज में आपको सीट दिखाई देता है आपके ट्रेड में, वो आपको चूज करना होगा कॉलेज। ठीक है, फिर आपको चूज करने के बाद आपको किसी भी नियरेस्ट एनएसटीआई में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए पहुंच जाना है। अब देखिए जिसमें आपको सीट खाली दिखाई रहा होगा, दे रहा होगा, उसको आप लोगों को क्या करना है, तुरंत उसको सेलेक्ट कर लेना है और आपको किसी भी नज़दीकी एनएसटीआई में तुरंत पहुंच जाना है। और उसके बाद seat will be allotted as per merit, और सीट क्या होगी, आपके मेरिट के हिसाब से अलॉट किया जाएगा। तो ये प्रोसेस है। मिनिमम यदि आपका 10 नंबर है, एस टी एस सी से बिलोंग करते हैं तो आप पार्टिसिपेट करिएगा। बिल्कुल कट ऑफ बिल्कुल कम कर दिया है 2021 का कट ऑफ, क्योंकि सीट बहुत ज़्यादा अभी खाली रह गई है, बहुत से कैंडिडेट को भी सीट नहीं मिल पाया, तो वो स्पॉट एडमिशन में पार्टिसिपेट करेंगे। ऐसे तो अभी थर्ड राउंड का चल रहा है, थर्ड राउंड के बाद स्पॉट राउंड आएगा, तो उसमें यही एलिजिबिलिटी है। तो आपको ये वीडियो समझ में आया होगा, आ गया होगा। तो इसी तरह की अपडेट CITS से रिलेटेड पाने के लिए यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें कि आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys.